हेलो फ्रेंड गुड मॉर्निंग वेल्कम तू यूटूब चैनल कंट्रक्शन मनेन्मेंट फ्रेंड आज का वीडियो का टॉपिक है टू साइडेड वाल्स एंड कॉलम्स इसके बारे में कुछ फीगर दिखाएंगे कि इसमें कौन-कौन सा मट्रियल यूज हुआ है और कैसे बना हुआ है टू साइडेड वाल्स एंड कॉलम्स उसके बारे में पूरा डिटेल देंगे हैं टॉपिक हम लिख देते हैं फ्रेंड ये टॉपिक है आपको ग्राप्स में भी देखने के लिए मिलेगा साथ-साथ में आप ग्राप देखेंगे हैं साथ-साथ में आप ड्रोइंग में कुछ से देखने के लिए नौलेज मिल जाएगा कि टू-साइड ड्वाल्स एंड कॉलम्स में कैसे ड्रोइंग में आता है और किस तरह से उसको कौन-कौन सा मट्रियल दे करके लगा करके अलाइमेंट करके और उसको सही किया जाता है तो कोई भी वीडियो हो कंट्रक्सल लाइन में आप सुरू से आखिर तक देखिएगा तब भी आपको कुछ न कुछ नौलेज हासिल होगा जो भी भाई कंट्रक्सल लाइन में काम करते हैं उनको तो especially मालूम चल जाएगा कि कहां पर क्या लगा हुआ है तो चलिए वीडियो को हम सुरू करते हैं पहले हम दिखाते हैं यहां पर देखिए यहां पर टॉपिक भी दिया हुआ है टू साइडेड वाल्स एंड कॉलम्स सबसे हम पहले बात करेंगे वाल्स का कि वाल्स कैसे बना हुआ है साथ ही में आपको वो भी देखने के लिए मिल जाएगा कॉलम्स भी देखने के लिए मिल जाएगा लेकिन बताएंगे तभी कुछ न कुछ समझ में आएगा सब सेक्षन देया हुआ, अब कुछ है यहाँ पर, पहले हम बात करेंगे टॉप लाइन का, टॉप लाइन में, सबसे पहले टॉप में, इस्पोंडेन, इस्पेंडेड पैनेल, इस्पेंडेड पैनेल मतलब उसका टॉप लेबल में जो भी होगा, जो हाइट में होगा वहाँ पर, इस्पोंडेड टाई, यहाँ पर टाई राड भी लगा हुआ है, देखता है आप, जो भी फिगर देख रहे हैं, यह लाल टाई राड है, और विंग नट फ्लेट है, और यह टॉप लेबल का, इस्टोप एंड है, अब हम बात करेंगे, यहाँ पर पैनल का, कितना कि, अब 40 cm, आप सामने देख रहे हैं, तो 40 cm है, टाई राड है, टाई राड को दोनों साइड लगा करके, उसका पार मेजरिंग करके, नापी करके, उसके बाद ड्रील से, उसको ड्रील से, ड्रील की अलए किया जा." तक पहना आ जाता है बात में फिप्टिन में हैं फिफ्टिटिन मने के पंद्र सेंटी का सेंट इसका थिकनेस के लंबा जो उसमें पहेगा सिटील का तक आटा है बारा करके उसके पीछ में होल रहता है इससे टायड डाल देंगा डाल करके उधर wingnut और plate डाल देंगे दोनों तरफ में उसके लिए टाइरट रहता है counter plate टाइरट जो डालते हैं उसके पहले टाइरट पहले पढ़ेगा उसके बाद से pbc pipe center पढ़ेगा और ये plate बाहर रहेगा उसके बाद से wingnut लगा देते हैं अब देखेंगे अपका foundation का ये अप एरिया नीचे foundation हो गया उसके उपर से ये वाल्स को खड़ा करते हैं तो यहाँ पर size दिया हुए 240, 120, 60 cm यानि total height इसका 4 meter 20 cm होता है अब यहाँ पर देखिएगा push pull bar push pull props यहाँ पर देखिए push pull props आगे भी किया जा सकता है पीछे भी किया जा सकता है यह push pull props को walkway bracket मतलब यहाँ पर आदमी को खड़ा हो करके काम करने के लिए bracket लगा हुआ है every three meter तीन मीटर पर ब्राकेट लगा हुआ है लगा करके आओ यह pull push prop यहाँ उसके बाद हम column का बात करेंगे तो column में देखिए सबसे पहले सबसे पहले जो भी base होता है बेस foundation के जो base हुआ foundation के जो base होता है उसका एक frame बनाय जाता है framing, column के किटना size का column है उसके size का frame बनाय जाता है frame बना करके, foundation 100 рад uni 10 cm ऊपर तक casting किया जा सकता है 10 cm, 10 cm ऊपर casting को मतलब होगा या कि प्रोबर आपका प्रोपर आपका वो कालम का साइज निचे मिलेगा उसके बाद से अलाइमेंट करने के बाद प्लम लगाने के बाद ये जो है बराबर राइट इंगल में मिलेगा और आपका साइज इतना का होगा उतना में मिलेगा उसके लिए स्टार्टर बार कह लिए या बेस कह लिए इसको एक्चुल में स्टार्टर बार ही कहते हैं और उसके देखने का फायदा आप आगे चलके देखाएंगे हम कालम में कालम में क्या benefit है उसको आप देख लिजिएगा अब यहां पर हम बात करेंगे कॉलम का सबसे पहले टॉप में इसका फोल्ड ब्राकेट आप देख तक ने लिखा हुआ भी है इसका फोल्ड ब्राकेट इस पर लगा हुआ है इसमें पीन रहता है अल्रेडी कास्ट प्लेट में टाइड में टाइड के आएता है उसके बात इसी तरह से फीगर जो है ना गराफ रहता है यहां पर लगता है चाहिए ट्यूब पाइप लगा लिजिए यहां पर ट्यूब लगा लिजिए यहां पर एक्शुवल में इसमें ट्यूब नहीं आता है वह सेप्टी का वह वाइट आपको व्यांता है तो उसको सेप्टि में सेप्टि के लिए इस्तिमाल करते हैं इसमें डाल देंगे तो उसके बार से इस पर रखेंगे यहाँ पर 4 meter by 20 cm का 3 timber रखेंगे तो उसके बाद से अगर यह छोटा कालम है तो कालम को छोटा छोटा timber रखेंगे लेकिन बड़ा वाल के लिए बड़ा बड़ा पाइन तिमबर रखेंगे फिरेंड यह सेफ्टी के लिए हो गया फूस्पूल प्रॉस्प्स मतलब यह उपर के टॉप ही ता और नीचे का टॉप ही ता और यहां पर यह आप यहां पर देखे है यहां यहां पर यह और यहां पर देखिए यहां पर कालम को कॉस और करके बार चाल करेंगे और बवुट कि और प्रकुट लगागा गया उसके बाद से आपको आगे करना है पीछे करना है उसके लिए यहां पर ठेड़ यहां पर जो आपकांने प्लोग Capital कर सकते हैं यह इसमें जैसे लगा हुआ है इसमें भी काउंटर फ्लेंट से पहले फ्ले लगता है। उसके बाद लेगा इधर भी लगएगा टायट करके उसके बास से अपना साइज कोक्या कितना साइज के की वाल है यह कौन बना करके रऊसमें डालते हैं उसी तरह से हैगा में रखा डाला गया vara उसी तरह से वो रहे गा वे इस फॉसी में रह जाएगा और टायरण जो है वेस्ट नहीं होगा डूक्सान होगा यह निकल जाएगा भी निकलं सामने देख रहे हैं जो कुछ भी है सामने फ्रेंड जो भी ग्राफ देख रहे हैं उसको सामने आपको डिटेल दिया गया है इससे आपको ड्रोइंग का भी नोलेज हो जाएगा और किस तरह से काम किया जाता है उसको भी नोलेज हो जाएगा तो फ्रेंड इस वीडियो में इ कि आप management होता है contraction में आपको देखने के लिए मिलेगा इस चैनल पर बहुत वीडियो बने हुए हैं जो कुछ भी काम आपका चाहिए search करके आज चैनल पर आकर के आप देख सकते हैं जो भी real है fake take कोई नहीं है जी ना इन तरीका से जो भी explain है उसको explain करता हूं और बहुत सारे वीडियो है आप जो भी contraction line से काम करते हैं चैनल पर आईए और चैनल को देखिए देख करके अपने मुश्किल काम को आसान बनाईए अगर चैनल पर नए है तो इसको subscribe कर लिजे बेल आइकोन को प्रेस कर लिजे कि ऐसे contraction line से जो भी जुड़ी होई वीडियो बने की इस चैनल पर अपलोड होगी उसकी notification आप सभी भाईयों को मिलती रहेगी वीडियो सुरू से आखिर तक देखने के लिए और चैनल पर बने रहने के लिए ठेंक्स एंड टेक केर जुड़ी होई बने खेंगर प्रीक के लिए लिए लुड़ी होई नाप जाएब कर देखने के लिए पक लिए भाईयों सुरू